नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bound to education में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में JTET PREVIOUS YEAR के पेपर को देखने वाले हैं जो कि 2016 में कंडक्ट करवाए गए थे। बहुत ही महत्वपूर्ण आज का ये वीडियो होने वाला है, इसीलिए आज के इस वीडियो को शुरू से अंत तक अवश्य ही देखिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके रखें, वीडियो को लाइक नहीं किया तो जरूर लाइक कर दे। इसी प्रकार के वीडियोस आपको आगे मिलते रहेंगे। दोस्तों, ये पेपर टू का पेपर है और ये गणित और विज्ञान का पेपर है। चलिए सबसे पहले हिंदी के प्रश्नों को देखते हैं। आप सभी यहाँ पे देख पा रहे होंगे, प्रश्न संख्या एक से चार के लिए निर्देश दिया गया है, जिसमें कहा गया है निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़ना है और नीचे जो भी प्रश्न दिए गए हैं उसका उत्तर आपको देना है। तो चलिए गद्यांश को पढ़ते हैं और उसके अनुसार जो भी प्रश्न पूछे गए हैं उन सभी प्रश्नों को देखते हैं। पर्यावरण के प्रति गहरी संवेदनशीलता प्राचीन काल से ही मिलती है। अथर्ववेद में लिखा है, भूमि माता है, हम पृथ्वी की संतान है। एक स्थान पर यह भी लिखा हुआ है कि वे पवित्र करने वाली भूमि, हम कोई ऐसा काम ना करें जिससे तेरे हृदय को आघात पहुंचे। हृदय को आघात पहुंचने का अर्थ है पृथ्वी के परिस्थिति के तंत्र के साथ क्रूर छेड़छाड़ करना। ठीक है, आगे देखिए, हमें प्राकृतिक संसाधन के अप्राकृतिक और असीमित दोहन से बचना होगा। आज आवश्यकता इस बात की है कि विश्व के तमाम राष्ट्र जलवायु परिवर्तन के गंभीर खतरे को लेकर के आपसी मतभेद भुला दे और अपने अपने जिम्मेदारी ईमानदारी से निभाए, ताकि समय रहते सर्वनाश से उभरा जा सके। विश्व विनाश से निपटने के लिए सामूहिक एवं व्यक्तिगत प्रयासों की जरूरत है। इस दिशा में आंदोलन हो रहे हैं। अरण्य रोदन के बदले अरण्य संरक्षण की बात हो रही है। ठीक है, आगे देखिए, कहा गया है सचमुच हमें आत्मरक्षा के लिए पृथ्वी की रक्षा करनी होगी। भूमि माता है और हम इसकी संतान है, इस कथन को चरितार्थ करना होगा। ये गद्यांश दिए गए हैं और गद्यांश के अनुसार यहाँ पे देखिए प्रश्न पूछे गए हैं। चलिए उन प्रश्नों को देखते हैं। देखिए प्रश्न संख्या एक है, हम पृथ्वी के संतान है, हमसे तात्पर्य है। इससे पहले हम लोग शुरू ही लाइन में पढ़े कि हम पृथ्वी के संतान है। यहाँ पे जो शब्द है हम, इससे क्या तात्पर्य है यह आपको बताना है। पहला ऑप्शन है देखिए संसार के सभी लोग, ऑप्शन बी है हम सभी नागरिक, ऑप्शन सी है एक खास देश के लोग, या फिर हम भारतवासी। चलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आप सभी देने का प्रयास करेंगे। तो यहाँ पे जो वाक्य दिया गया है ध्यानपूर्वक देखिए, हम पृथ्वी के संतान हैं, तो इस वाक्य के अनुसार यहाँ पे जो हम शब्द है इसका अर्थ हो जाएगा संसार के सभी लोग। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, हम पृथ्वी के संसार संतान है, इसमें हम जो हैं ये संसार के सभी लोग हैं। संसार के सभी लोग इसलिए हैं क्योंकि पृथ्वी के संतान कहा गया है, अर्थात कि पृथ्वी में जितने भी लोग हैं उन सभी लोगों की यहाँ पे चर्चा की गई है। हम भारतवासी नहीं होगा क्योंकि किसी एक पार्टिकुलर देश का यहाँ पे बात नहीं किया गया है, एक खास देश के लोग का भी बात नहीं किया गया है और यहाँ पे नागरिक की कोई भी बात नहीं की गई है। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा संसार के सभी लोग, ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा।
चलिए दोस्तों इस क्वेश्चन को आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर टू कहा गया है पर्यावरण का संधि विच्छेद क्या होगा। ऑप्शन ए है पर जोड़ आवरण, ऑप्शन बी है पर जोड़ यावरण, ऑप्शन सी है परिजोड़ आवरण या फिर परिजोड़ यावरण। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आप सभी देने का प्रयास करेंगे। दोस्तों पर्यावरण का संधि विच्छेद यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन सी परिजोड़ आवरण, ठीक है, परिजोड़ आवरण करेक्ट संधि विच्छेद होगा पर्यावरण का, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सर्वनाश से उबरा जा सके, उबरा का अर्थ है, ठीक है, यहाँ पे देखिए एक वाक्य में प्रयोग हुआ है सर्वनाश से उबरा जा सके, तो ये जो उबरा है इसका अर्थ क्या हो जाएगा? हटा, बचा, निपटा या फिर तैरा। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा उबरा अर्थात कि बचा जा सके, ठीक है, बचने की बात की जा रही है, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, क्योंकि पर्यावरण का बहुत ज़्यादा दोहन हो रहा है और इसी प्रकार अगर दोहन होता जाए तो भविष्य के लिए कुछ भी नहीं बचेगा, ठीक है, और पारिस्थितिकी जो तंत्र बना हुआ है वो बिगड़ जाएगा, ठीक है, इसीलिए सर्वनाश से उबरा जा सके तो उबरा का अर्थ हो जाएगा बचा जा सके, जो भी सर्वनाश है उससे तभी बचा जा सके जो प्रकृति का दोहन हो रहा है उस दोहन को रोका जाना चाहिए, ठीक है, तभी हम लोग सर्वनाश से बच सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए उबरा का अर्थ हो जाएगा बचना, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। अब आगे चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर है गद्यांश में चरितार्थ करना का उल्लेख है। गद्यांश में जो चरितार्थ करना का उपयोग हुआ है इसका उद्देश्य क्या है ये आपको बताना है। बहस करना, सिद्ध करना, अपनाना या फिर चरित्र चित्रण करना। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा सिद्ध करना। चरित्र करना जो है इसका अर्थ हो जाएगा सिद्ध करना, ठीक है। चारों क्वेश्चन ऐसे क्वेश्चन थे जो कि आप गद्यांश को बिना पढ़े भी दे सकते थे, ठीक है। तो अगर आपके पास समय की कमी है तो क्वेश्चन को एक बार जरूर से देख ले, उसके बाद गद्यांश को पढ़े, ठीक है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा चरितार्थ करना का यहाँ पे उल्लेख हुआ है जिसका अर्थ हो जाएगा सिद्ध करना, ठीक है। अब देखिए पाँच से छः के लिए निर्देश दिया गया है, निम्नलिखित गद्यांश, माफ कीजिएगा यहाँ पे पद्यांश दिया गया है, इसको ध्यानपूर्वक पढ़ना है और आपको प्रश्नों के उत्तर देने हैं, ठीक है। उपयुक्त उस खाल को न यद्यपि मृत्यु का भी दंड है, पर मृत्यु से बढ़कर न जग में दंड और प्रचंड है। अतएव कल उस नीच को रण मध्य जो मरू न, न में, तो सत्य कहता हूँ कभी शस्त्रास्त्र भी धरू न में, ठीक है। अथवा अधिक कहना वृथा है, पार्थ को प्राण है यही, साक्षी रहे सुनिए वचन रवि, शशि अनल अंबर मही, ठीक है। सूर्यास्त से पहले न जो मैं कल जयद्रथ वध करूँ, तो शपथ करता हूँ स्वयं में ही अनल में जल मरूँ, ठीक है।
यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव है, पार्थ की क्या प्रतिज्ञा है। पार्थ का यहाँ पे जो प्रतिज्ञा है वो क्या प्रतिज्ञा है ये आपको बताना है। दृष्टि को, दृष्टि को मारने की, जयद्रथ वध करने की, अस्त्र शस्त्र धारण न करने की, या फिर आग में जलकर मरने की। ठीक है, महाभारत से संबंधित ये कुछ पंक्तियां हैं और इसी से संबंधित ये क्वेश्चन पूछा गया है। यहाँ पे पार्थ के द्वारा जो प्रतिज्ञा किया गया है वो कौन सा प्रतिज्ञा है ये आपको बताना है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जयद्रथ को मारने की, जयद्रथ का वध करने की, ऑप्शन बी। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे स्पष्ट तौर पर दिया गया है, देखिए सूर्यास्त से पहले न जो मैं कल जयद्रथ वध करूँ, अर्थात कि उसके द्वारा ये प्रतिज्ञा किया जा रहा है कि जयद्रथ का वो वध कर लेगा। ठीक है, तो यहाँ पे जो प्रतिज्ञा है वो कौन सा प्रतिज्ञा है, जयद्रथ के वध करने की प्रतिज्ञा है। ठीक है, ऑप्शन सी है, देखिए माफ कीजिएगा क्वेश्चन नंबर सी है रवि, क्वेश्चन नंबर सिक्स है रवि, शशि, अनल, अंबर एवं मही के पर्यायवाची शब्द क्रमशः है। ठीक है, इनका पर्यायवाची शब्द आपको बताना है। सूर्य, रात्रि, अग्नि, आकाश, पाताल, सूर्य, चंद्रमा, वायु, आकाश, पाताल, सूर्य, रात्रि, अग्नि, आकाश, पाताल, या फिर लास्ट ऑप्शन है सूर्य, चंद्रमा, अग्नि, आकाश, पृथ्वी। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ठीक है, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, हर एक शब्द का आपको बताना है पर्यायवाची शब्द। रवि, रवि को सूर्य कहा जाता है, ऑप्शन यहाँ पे देखिए दिया गया है सी में। शशि, रात्रि को शशि भी कहा जाता है, अग्नि को अनल भी कहा जाता है, ठीक है, और आकाश को अंबर भी कहा जाता है, और पताल को मही भी कहा जाता है। तो इस अनुसार आपका ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भाषा का अस्तित्व एवं विकास समाज के बाहर नहीं हो सकता, यह कथन किसका है? ठीक है, यह पूछा गया है भाषा का अस्तित्व विकास समाज के बाहर नहीं हो सकता है, यह कथन किसका है? हिंदी पेडागोजी का क्वेश्चन है। ऑप्शंस देखिए, चॉम्स्की, ऑरोरिन, वाइगोत्स्की या फिर जीन पियाजे। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ये कहा गया है ऑरोरिन के द्वारा। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, option B question number seven का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय भाषाओं को संविधान के किस अनुसूची में शामिल किया गया है? ऑप्शंस देख लेते हैं। पहला ऑप्शन है द्वितीय, ऑप्शन बी है अष्टम, ऑप्शन सी है तृतीय या फिर ऑप्शन डी है चतुर्थ। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अष्टम। ठीक है, आठवां अनुसूची में भाषाओं को शामिल किया गया है। ठीक है, मुख्य रूप से जो ओरिजिनल संविधान बना था उसमें चौदह भाषाएं थी। ठीक है, चौदह भाषाओं को शामिल किया गया था, वर्तमान में बाईस भाषाएं हैं। ठीक है, तो ये आठवां अनुसूची में शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सेना नायक शब्द का समास है। सेना नायक शब्द का समास क्या होगा ये आपको बताना है। बहुव्रीहि समास, इंटस, उसके बाद तत्पुरुष या फिर अव्ययभाव समास।
तो क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी तत्पुरुष समास। ठीक है, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। सेना नायक में कौन सा समास है? तत्पुरुष समास हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अन्वेषण शब्द का संधि विच्छेद आपको करना है। अन्वे जोड़ सन, अनु जोड़ एशन, अनु जोड़ एशन या फिर अन्वे जोड़ एसन। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर आप सभी देने का प्रयास करेंगे। तो देखिए दोस्तों, अन्वेषण जो शब्द है इसका संधि विच्छेद हो जाएगा अनुजोड़ एशन। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुजोड़ एशन, इस शब्द का संधि विच्छेद हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रचयिता का लिंग परिवर्तन आपको बताना है। रचयिती, रचयित्री, रचयितनी या फिर रचयिका। ठीक है, रचयिता इसका लिंग परिवर्तन आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का करेक्ट आंसर हो जाएगा रचयिता का लिंग परिवर्तन होता है रचयित्री। ठीक है, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुसाफिर खाना किस प्रकार का शब्द है? एक शब्द दिया गया है मुसाफिर खाना, ये किस प्रकार का शब्द है? यौगिक शब्द है, रूढ़ शब्द है, योगरूढ़ शब्द है या फिर तत्सम शब्द है? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का करेक्ट आंसर हो जाएगा ये किस प्रकार का शब्द है? तो ये यौगिक शब्द है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इनको भी देख लेना जरूरी है, यौगिक, रूढ़ शब्द, योग रूढ़, तत्सम क्या क्या होता है। ठीक है, यौगिक शब्द जो दो या फिर दो से ज़्यादा शब्दों से मिलकर बना होता है, जैसे कि मुसाफिर और खाना दो शब्द मिलकर के बना हुआ है यहाँ पे, इसीलिए इसके इसको हम लोग क्या कहेंगे? यौगिक शब्द कहेंगे। रूढ़ शब्द जो मूल शब्द होता है उसको रूढ़ शब्द कहते हैं। योगरूढ़ अर्थात कि मूल शब्द से जो शब्द बनता है उसको योगरूढ़ शब्द कहते हैं। तत्सम जो संस्कृत के शब्द के जैसा ही हिंदी में हम लोग उपयोग करते हैं उसको तत्सम शब्द कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चिकना घड़ा होना मुहावरे का क्या अर्थ है? एक मुहावरा दिया गया है चिकना घड़ा होना, इस मुहावरे का क्या अर्थ है? चिकने घड़े को सभी पसंद करते हैं, अत्यंत आकर्षक होना, निर्लज्ज होना या फिर लास्ट ऑप्शन है चिकना बनाने के लिए घड़े पर तेल लगाना। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, चिकना घड़ा होना अर्थात कि निर्लज्ज होना। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, चिकना घड़ा होना, निर्लज्ज होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुणवाचक विशेषण युक्त वाक्य कौन सा है, यह आपको बताना है। ऑप्शंस देख लीजिए। पहला ऑप्शन है मुझे मोहन को अभी भी सौ रुपये देने हैं, मुझे पाँच किलो आटा चाहिए, यह भूखंड आयताकार है, या फिर लास्ट ऑप्शन है यह गुलाब सबसे अलग दिखाई पड़ रहा है। यहाँ पे गुणवाचक विशेषण युक्त वाक्य बताना है जिसमें गुणवाचक विशेषण है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यह भूखंड आयताकार है। ठीक है, यहाँ पे भूखंड का देखिए, यहाँ पे भूखंड का उपयोग किया गया है, अर्थात कि इसका गुण बता रहा है ये किस प्रकार का है, आयताकार है। ठीक है, कोई भी संज्ञा या फिर सर्वनाम का विशेषता बताया जाता है उसको हम लोग विशेषण कहते हैं। और गुणवाचक विशेषण में हम लोग किसी भी वस्तु या फिर किसी भी संज्ञा या फिर किसी भी सर्वनाम का गुण दोष को बताते हैं, उसको हम लोग गुणवाचक विशेषण कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर भूखंड किस प्रकार है उसका गुण को बता रहा है कि वो आयताकार है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, ढाक के तीन पात मुहावरे का अर्थ है। देखिए एक मुहावरा फिर से दिया गया है, इसका आपको अर्थ बताना है। ऑप्शंस देख लीजिए। पहला ऑप्शन है विशेष जाति का पौधा होना, ऑप्शन बी है सभी पत्तों को जानवर द्वारा खा लिया जाना, ऑप्शन सी है स्थिति ज्यों की त्यों रहना, या फिर ऑप्शन डी है अनुपजाऊ जमीन पर ढाक होना। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आप सभी देने का प्रयास करेंगे, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, स्थिति ज्यों का त्यों रहना। ढाक के तीन पात ये मुहावरा दिया गया है, इस मुहावरे का अर्थ है स्थिति जिस प्रकार है उसी प्रकार रहना, स्थिति ज्यों का त्यों रहना। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। पंद्रह क्वेश्चन हिंदी के थे, अब पंद्रह क्वेश्चन इंग्लिश के हैं, इनको देखते हैं। देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन और सेवनटीन के लिए यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं। Read the passage carefully and answer the following question. As heart disease continues to be the number one killer in the United States, researchers have become increasingly interested in identifying the potential risk factor that trigger heart attacks. High fat diets and life in the first lane have long been un-, uh, known to centri-, uh, contribute होगा यहाँ पे contribute to the high incidence of heart failure. But according to new studies, the list of risk factor may be significantly longer and quite surprising. Statistics reveals that heart attacks rate increase significantly for both females and males in the few days immediately preceding and following their birthdays. And unmarried men are more at risk for heart attacks than their married counterparts. ठीक है, यहाँ पे हार्ट अटैक से संबंधित कहा गया है। तो इसी से संबंधित क्वेश्चन है सिक्सटीन और सेवनटीन, इनको देखते हैं। देखिए सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है, the word potential could best be replaced by which of the following. Potential जो वर्ड है इसको किससे रिप्लेस किया जा सकता है? ऑप्शंस देख लीजिए। पहला ऑप्शन है प्राइमरी, ऑप्शन बी है अननोन, ऑप्शन सी है हार्मफुल, या फिर ऑप्शन डी है पॉसिबल। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा जो पोटेंशियल है इसको रिप्लेस किया जा सकता है पॉसिबल से। ठीक है, पोटेंशियल का अर्थ होता है संभावना, प्राइमरी का अर्थ होता है प्रमुख, अननोन मतलब जो आप नहीं जानते हैं उसको अननोन कहते हैं, हार्मफुल मतलब हानिकारक, पॉसिबल मतलब जो संभव हो सके। तो यहाँ पे देखिए पोटेंशियल का जो यहाँ पे आप रिप्लेस कर सकते हैं वो पॉसिबल से रिप्लेस कर सकते हैं। ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following could best replace the word reveal. Reveal को किससे रिप्लेस किया जा सकता है? ऑब्जर्व, शो, एक्सप्लेन या फिर मीन। तो रिवील इसको रिप्लेस किया जा सकता है ऑप्शन बी शो से, ठीक है। रिवील मतलब कुछ चीज़ रिवील कर देना, शो कर देना, दिखा देना, ठीक है। उसी का देखिए यहाँ पे पर्यायवाची शब्द हो जाएगा, सिनोनिम हो जाएगा option B show. Next question है दोस्तों सेवनटीन, माफ कीजिएगा सेवनटीन के बाद एटीन और नाइनटीन है। Read the piece of poetry carefully and answer the question. एक पोएट्री दिया गया है, इसको आपको रीड करना है और क्वेश्चंस का आंसर देना है, ठीक है। She lives in garret up a haunted stair and even when she is frightened there's nobody to care. She cooks so small a dinner, she dines on the small, माफ कीजिएगा, smell and even if she is hungry there's nobody to tell. Questions दिया गया है the line she dines on the smell means, ठीक है, इसका क्या मतलब है ये आपको बताना है। ऑप्शंस देखिए, शी ईट्स वेरी लिटिल, वो बहुत कम खाती है। हर फूड is stale, ठीक है, उसका जो फूड है वो बासी हो गया, ख़राब हो गया है। She dislike the smell of her food, उसका जो स्मेल है उसको पसंद नहीं है। शी डिसलाइक द फूड, या फिर वो जो फूड है उसको डिसलाइक करती है। She dines on the smell, इसका क्या मतलब है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option B, her food is stale, ठीक है, उसका फूड बासी है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। She dines on the smell, ठीक है, डाइन्स मतलब एक प्रकार से सी डाइन्स भोजन करती है आप कह सकते हैं, ठीक है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the woman describes in the poem is, जो वोमेन यहाँ पे डिस्क्राइब किया गया है पोएम में वो क्या है? ब्रेव है, हेल्पलेस है, सैड एंड लोनली है या फिर डिसअपॉइंटेड है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो सैड एंड लोनली है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, सैड है और लोनली है, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the opposite of the word whimsical, ठीक है, एक वर्ड दिया गया है, इसका ऑपोजिट वर्ड आपको बताना है, ठीक है। तो जो वर्ड दिया गया है विम्सिकल, ठीक है, वैसे इंसान को कहा जाता है जो थोड़ा सा एबनॉर्मल टाइप का होता है, या फिर आप कह सकते हैं सनकी टाइप का जो इंसान होता है, ठीक है, सनकी टाइप का जो इंसान होता है उसी को कहा जाता है, ठीक है। तो इसका ऑपोजिट वर्ड आपको बताना है। ऑप्शंस को देखते हैं, चलिए।
देखिए पहला ऑप्शन है कैप्रिशियस, स्टेड, क्वेंट या फिर स्ट्रेंज। चलिए इस क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक देखिए और इसका करेक्ट आंसर देने का प्रयास कीजिए। तो देखिए दोस्तों, कैप्रिसियस, कैप्रिसियस का भी थोड़ा मीनिंग जो होता है ये आपका मनमौजी टाइप से होता है। स्टेड मतलब जो स्थिर होता है। क्विंट ये स्ट्रेंज और क्विंट लगभग लगभग सेम है, इसका भी आप विचित्र कह सकते हैं। स्ट्रेंज मतलब अजीब, जो अलग रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये तीनों जो वर्ड है कैप्रिसियस, क्विंट और स्ट्रेंज, ठीक है, ये मिलता जुलता वर्ड है। हम लोग को पूछा गया था व्हिम्सिकल, ठीक है, ये ये वर्ड दिया गया था, तो इसका ऑपोजिट वर्ड पूछा गया था, तो इसका ऑपोजिट वर्ड हो जाएगा स्टेट। स्टेट अर्थात कि स्थिर, ठीक है, स्थिर, स्थिर। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, रीड द यहाँ पे कहा गया है read the sequence of sentence, select correct option from quotes given, ठीक है। एवरीवन नोज दैट, इसके बाद कौन सा सीक्वेंस होगा ये आपको बताना है। पी क्यू आर एस यहाँ पे सीक्वेंस दिया गया है। To go to manager, to speak more politely and tell him that he ought, या फिर लास्ट ऑप्शन है इट इज डिफिकल्ट, ठीक है। तो एवरीवन नोज दैट, इसमें आपका करेक्ट ऑर्डर हो जाएगा everyone knows that it is difficult, ठीक है, ये एक नंबर हो जाएगा। इट इज़ डिफिकल्ट ये दो नंबर हो जाएगा। It is difficult to go to manager and tell him that he ought, ठीक है, उसके बाद तीसरा नंबर ये हो जाएगा और लास्ट में ये हो जाएगा टू स्पीक मोर पोलाइटली, ठीक है। Everyone knows that it is difficult to go to the manager and tell him that he ought to speak more politely, ठीक है, ये आपका करेक्ट सीक्वेंस हो जाएगा। तो इस हिसाब से आपका ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। S P R O, S P R O ये आपका करेक्ट सीक्वेंस हो जाएगा। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the opposite of the word eliminate. Eliminate का ऑपोजिट वर्ड कौन सा होगा? इंक्लूड, इरेडिकेट, रिमूव या फिर बैनिश। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर देंगे क्वेश्चन नंबर 22, एलिमिनेट, ठीक है, इसका ऑपोजिट वर्ड पूछा गया है, ठीक है। तो एलिमिनेट अर्थात कि निकाल देना और इंक्लूड मतलब शामिल कर लेना। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑपोजिट वर्ड पूछा गया था एलिमिनेट, तो इसका ऑपोजिट वर्ड हो जाएगा इंक्लूड। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, go straight to the station, identify and underline the word, ठीक है। तो ये जो वर्ड दिया गया है इसको आइडेंटिफाई किया गया है, जो अंडरलाइन वर्ड है, ठीक है। ये क्या है? वर्ब है, कंजक्शन है, एडजेक्टिव है या फिर एडवर्ब है। Go straight to the station, question number 23 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ये एडवर्ब है, ठीक है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये क्या है? एडवर्ब है, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है the authorities and already made their choice, the interviews was only an I was, select the meaning of the underline idiom, ठीक है।
यहाँ पे interview was an only eye wash, ये किस प्रकार का अंडरलाइन इडियम है, कौन सा इडियम है, ये आपको बताना है। बार्गेन, रिकमेंडेशन, डिसिप्शन या फिर यूजलेस। तो क्वेश्चन नंबर 24 का करेक्ट आंसर हो जाएगा डिसिप्शन, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे अंडरलाइन नहीं दिया गया है, लेकिन यहाँ पे अंडरलाइन होना चाहिए। The interview was only an eye wash, ठीक है, ओनली एन आई वॉश, यहाँ पे आपका अंडरलाइन होना चाहिए। और इसी का मीनिंग आपको पूछा गया है, ओनली एन आई वॉश, इसका जो इडियम है इसका क्या मीनिंग होगा, ठीक है। तो इसका मीनिंग हो जाएगा डिसिप्शन, ठीक है। डिसिप्शन मतलब किसी को धोखे में रखना। The authority said already made their choice, अर्थात कि अथॉरिटी ने पहले ही चूज कर लिया है और ये जो इंटरव्यू हो रहा है ये केवल धोखा दिया जा रहा है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डिसिप्शन, ठीक है। इसका अर्थ हो जाएगा ऑप्शन सी डिसिप्शन, अर्थात कि धोखा दिया जा रहा है। उसके बाद देखिए दोस्तों, the goal of the grammar instruction is to enable student to carry out their communication process purpose. This goal has three complication, which one of the following is not one of them, ठीक है। जो ग्रामर का गोल है, instruction is to enable student to carry out their communication process, जो कम्युनिकेशन प्रोसेस है उसको कैरी आउट करना है, ठीक है। This goal has three implication, इसका थ्री इम्प्लीकेशन है, उसमें से कौन सा एक नहीं है ये आपको बताना है। Which one of the following is not one of them, उसमें से कौन सा एक नहीं है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, इसमें नहीं है पूछा गया है। पहला ऑप्शन है देखिए, student need overt instruction that connects grammar points with larger communication context. Option B है student should master every aspect of each grammar point. Option C है देखिए, error correction is not always the instructor first responsibility. Option D है student should master only those aspect that are relevant to the immediate communication task, ठीक है। इसको थोड़ा पॉज करके आप ध्यानपूर्वक पढ़ लीजिएगा, तब आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन है, इसको स्क्रीनशॉट लेकर के रख लीजिए और ये ऑप्शन है, इनको एक बार ध्यानपूर्वक पढ़ लीजिएगा। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 25 का ऑप्शन बी, ठीक है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, student should master every aspect of each grammar point. Option B इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं, question number 26। When students work in pair or group they just end up chatting in their own language, this can be overcome monitored by, ठीक है, increase the difficulty level of task, instruction for the task and objectives to be made clear first. Option C है देखिए, गिविंग एन ऐसे, माफ कीजिएगा, easy task so that they may chat less, writing notes on the board so that they will not use, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा गया था जब स्टूडेंट पेयर में अर्थात कि एक ही साथ काम करते हैं तो वो लोग बात करना शुरू कर देते हैं, तो इसको कैसे आप ओवरकम कर सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 26 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है, instruction for the task and objectives to be made clear first, ठीक है, जो भी काम दिया गया है उसका जो इंस्ट्रक्शन है वो पहले ही दे देना चाहिए और जो टास्क करने को दिया जा रहा है उसको क्लियर कर देना चाहिए, ठीक है, टास्क एंड जो ऑब्जेक्टिव है उसको क्लियर कर देना चाहिए। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, a short text is read aloud and then student visualise what the passage describe. एक कोई शॉर्ट टेक्स्ट है उसको लाउडली पढ़ा जाता है और स्टूडेंट विजुअलाइज करते हैं कि उस पैसेज में क्या कहा गया है, क्या डिस्क्राइब किया गया है। Then they tell the teacher about their visualisation, और फिर टीचर को कहते हैं उन्होंने क्या विजुअलाइज किया, और ड्रॉ अ पिक्चर, या फिर वे एक पिक्चर बनाते हैं। द एक्टिविटी एक्सेस स्टूडेंट, तो इस एक्टिविटी से क्या होता है, ठीक है, क्या डेवलप होता है। Speaking with clarity, listening comprehension, ability to draw well, accuracy in interpretation, क्या होता है ये आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 29 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है, लिसनिंग कंप्रीहेंशन, ठीक है, लाउड टीचर पढ़ रहे हैं उसको ध्यानपूर्वक मतलब सुन रहे हैं और सुन करके वो विजुअलाइज कर रहे हैं कि उस टेक्स्ट में क्या कहा गया है, तो लिसनिंग कंप्रीहेंशन हो जाएगा ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए दोस्तों, question number 30, new technology is becoming an integral part of our social fabric. This is reflected in the classroom when student are. Option से देखिए, activity actively searching for answers using computer, option B है using a white board during a presentation, या फिर ऑप्शन सी है on frequent field trips for first hand experience, option C है नैरेटिंग, माफ कीजिएगा लास्ट ऑप्शन है narrating during power point presentation, ठीक है। क्वेश्चन में कहा गया है new technology is becoming an integral part of our social fabric, ठीक है, जो न्यू टेक्नोलॉजी आ रहा है, ठीक है, वो अभी सोशल फैब्रिक अर्थात कि हमारा सोशल यूज़ में या फिर जो भी स्टूडेंट के लिए यूज़ होता है वो एक प्रकार से इंटीग्रल पार्ट अभिन्न अंग बन जा रहा है, ठीक है। This is reflected in the classroom when student are. तो ये चीज़ जब स्टूडेंट कक्षा में ये कब दिखाई देता है ये आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा option A, actively searching for answers using computer, ठीक है। जब वे लोग कंप्यूटर में कोई भी क्वेश्चन का आंसर ढूंढते हैं तब इसे हम लोग देख पाते हैं कि टेक्नोलॉजी का यूज़ जो है हमारे डेली लाइफ में होता है और ये एक प्रकार से हमारे सोशल में अभिन्न अंग बन गया है, ठीक है। क्योंकि कभी-कभी देखेंगे अभी जैसे कि कोई भी क्वेश्चन होता है तुरंत से लोग मोबाइल निकाल करके सर्च करने लग जाते हैं, तो एक प्रकार से आप कह सकते हैं कि जो नया टेक्नोलॉजी है वो हमारा अभिन्न अंग बन गया है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। हिंदी और इंग्लिश के हम लोगों ने प्रश्नों को देखें, आगे जो भी सब्जेक्ट है उनके प्रश्नों को देखेंगे। चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में हम लोग फिर मिलते हैं। आज की इस वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।